कर दोस्तों आज मैं विभिन खिलाडियों के बुक्स के बारें बात करूंगी जो आपके कोई भी एक्जाम में एक दू कोश्चन होर बार पुछा जाता है इसलिए आप विधिवत नोट कर लिजेगा कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर सभी वीडियो सिलिवस के अपनी तयारी को बेहतरिंग कर सकते हैं दोस्तों डेली बीचेस पर प्रिवेस यर्जेम सिक्यूर्ट सिरीज दिये जा रहे हैं उसका प्रैटिस करना न भुलिएगा तो चलिए चलते हैं आज की टापिक पर सबसे पहल पीटिउसा ने कौन सा बुक लिखा है गोल्डन गर्ल तेक है गोल्डन गर्ल नेश्ट है सुनिल गावर्शकर सुनिल गावर्शकर जी ने कौन सा बुक लिखा है सनी देज वंडे वंडर्स तेक है सनी देज वंडे वंडर्स नेश्ट है निर्मर सेखर निर्मर सेखर जी लिखे हैं और टच आप टेनिस इसमें रामकृष्ण की बायोग्राफी दी गई है निष्ट है अजित वाडेकर अजित वाडेकर जी लिखे हैं माई क्रिकेटिंग इयर्स इनका 15 अगस्त दोहजर ठारों को निधन हो गया यम प्रसन्ण इन्होंने लिखा है क्या लिखे flavored मियदाद इन्होंने लिखा है कटिंग एज नेस्ट है लोकेश नाधानी इन्होंने लिखा है चमतकारी सचीन ठीक है नेस्ट है कपिल देव कपिल देव ने लिखा है cricket my style and straight from the heart इनकी कपिल की autobiography है इनको हर्याडा hurricane के नाम से भी जाना जाता है हाली में भारत गवर्ब आवार्ज इनको समान दिया गया है एंड हर्याडा sports बिस्विद्यालावी देख चांसलर भी है नेस्ट है ध्यान चंद ध्यान चंद ने क्या लिख्या है महानह की खिलारी है गोल हुनकी आतमकथा है नेस्ट है सेन Divad के आश रिया के पूरु किर्केटर है रिकर है नोच पीन कि माइ आटोबाइबयो ग्राफ़फी थीक है नोच पीन माइ आटबयो ग्राफस तिक है नेस्ट है शाहित अफरिदी कि बजाहत यह लिखे है गेम चेंजर इसमें उनकी आटो बायोग्राफी है नेश्ट है वीवियस लचमण इन्हों ने लिखा है दो से क्यासी एंड इस बियोंड 2018 में रिलीज हुआ है या नेश्ट है सचिन तेंदुलकर इन्होंने लिखा है प्लेइंग इट माई वेए प्लेइंग इट माई वेए पिछली येर हाल ही में इनको मोस्ट इफेक्टिव सचिता अमबेटकर अवार्ड से नवाजा गया है नेश्ट है सानिय मिरजाओ इन्होंने लिखा है एस अगेंस्ट और्स इनकी आत्मकत्था है पाकिस्तानी क्रिकेटर्स वेब मलिक की वाइपर जिन्होंने क्रिकेटर्स से सन्यास ले लिया है नेस्ट है क्रिस गेल यह लिखे है आई डोंट लाइक क्रिकेट आई लव वीट नेस्ट है मिल्का सिंग ने लिखा है दर्रेश आउफ माई लाइफ नेस्ट है सान्या नेहाल इन्होंने लिखा है प्लेइंग टु विन नेस्ट है अरुडिमा सिंहा यह प्रथम दिवियांग महिला एरेश्ट विजेता है इन्होंने लिखा है बर्न अगेन अन्द माउंटेन नेस्ट है अनिल कुम्बले इन्होंने लिखा है वाइड एंगल नेस्ट है सवरोब गांगुली जिन्हें बंगाल टाइगर के नाम से भी जना जाता है इन्होंने लिखा है एस सेंचुरी इज नाट इनफ नेस्ट है राफेल नडाल इन्होंने लिखा है राफा माई स्टोरी इस्पेन के हैं टेनिस की लड़ी नेस्ट है उसेंड बोल्ट जमाइका के एथलिट है इन्होंने लिखा है फास्टर दैन डाव लिफ्टिंग माई स्टोरी नेस्ट है यवराज सींग इन्होंने लिखा है प्रेश्ट आध माई लाइफ बनेष्ट है मिथाली राज यव महला क्रिकेटर है इन्होंने लिखा है और गाड़िन इनकी आत्मकथा है नेश्ट है संजय मंज रेकर भारत की क्रिकेटर है इनने लिखा है इंपर्फेक्ट नेश्ट है माइकल फैबस इनने लिखा है नो लिमिर्स डवील टू सक्सीद नेस्ट है आंद्रे अगाशी यूस्टे की टेनिस खिलाडी इन्होंने लिखा है ओपेन एन आटोबैग्रॉफी नेस्ट है नुवाग जेकोवी ए टेनिस खिलाडी है इन्होंने लिखा है सर्व टू विन नेस्ट है YAMC Marycom इन्होंने लिखा है Unbreakable आत्मकथा नेस्ट है Ricky Potting आस्टेलिया की क्रिकेटर है इन्होंने लिखा है A close of my play इनकी आत्मकथा है नेस्ट है Abhinobindra इन्होंने लिखा है A short at history my obsessive journey to Olympic goal आत्मकथा नेस्ट है BJ हजारी इन्होंने लिखा है Long Innings नेस्ट है Swayab Akhtar Pakistani Cricketer इन्होंने लिखा है Controversially Years नेस्ट है Wasim Akram Pakistani Cricketer इन्होंने Wasim आत्मकथा लिखा है नेस्ट है Imran Khan इन्होंने लिखा है All Round Viv आत्मकथा नेस्ट है Vivian Richards इन्होंने लिखा है Hitting Across the Line आत्मकथा नेस्ट है Mike Tyson इन्होंने लिखा है Undissuited to my autobiography नेस्ट है Karl Levis इवस्चे का धावक है इन्होंने लिखा है Inside Track आत्मकथा नेस्ट है मुलकराज आनंद इन्होंने लिखा है Last Child नेस्ट है असलम सेर खां होकी खिलारी है To Hale With Hockey इन्होंने लिखा है To Hale With Hockey तो दोस्तों यह था प्रमुक्थ खिलारीों के प्रमुक्थ बुक्स जो बेरी इंपोर्टेंट है आपके एक्जाम्स के लिए कुल 49 खिलारी और उसके बुक्स के नाम इसमें बताया गया है आई होकी दोस्तों सभी तीजे आपको किलियर होगी और दोस्तों वीडियो कैसे लागा बुची कमेंट में जरूर बताईए और ज्यादे ज्यादे सेयर कीजिए दोस्तों और फर्स्ट बार वीडियो देख र लीजिए जिससे जो ही मैं नए वीडियो अप्लोड करूंगी उसका नाटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए जाए हैं